रजाली आबदी अपनी किताब में लिखते हैं, जब से रेल चली है, लोग अपनी बेटियां दूर बयाहना शुरू हो गए हैं। मैं किसी बेटी के बयाहने को तो रेल में नहीं बैठ सका, मगर कुछ कहानियां थी जो मुझे अपने ताकुब में रेल पे ले गए। ये छोटे-छोटे सफर जो बाद में कई लंबे रास्तों का जवाज बनते चले गए, मेरे उन दिनों की कहानिया हैं जो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। इनके साथ साथ पसमंजर में किसी तहजीब का नोहा है, किसी शख्स की वरास्त है और किसी हानदान का असासा है जो कहीं खो गया है। यह किताब लिखते वक्त मैंने किसी किसम की मनसूबा भंदी नहीं की थी बस मैं कहानिय लिखता गया और यह किताब आज आपके पास मौजूद है इसे पढ़िए फरागत से पढ़िए जब आपके पास वक्त हो और बहुत वक्त हो